के पावन पवित्र महीने की आपको शुभकामनाएं। वीडियो में देखेंगे, जानेंगे, समझेंगे कि शिव पूजा के क्या नियम होते हैं सावन महीने में, आपको कैसे व्रत करना चाहिए, कैसे पूजा उपवास करने चाहिए, सोमवार पूजा विधि कैसी रहनी चाहिए। इस वीडियो में संपूर्ण जानकारी आपको प्राप्त होगी, तो ध्यान से सुनिएगा और अंत तक वीडियो में बने रहिएगा। जैसे कि सावन का महीना अपने आप में महादेव को समर्पित है। इस महीने सोलह सोमवार के व्रत या सामान्य जो सोमवार के व्रत होते हैं वह किए जाते हैं, जो कि अपने आप में परिपूर्ण है, भाग्य की रेखाओं को प्रबल करते हैं। कुंवारी लड़की और जो लड़के हैं, महिला पुरुष सभी को इस महीने अपनी इच्छा शक्ति सामर्थ्य अनुसार कोई ना कोई व्रत शुरू करने चाहिए। हालांकि मैंने कैसे सोमवार के व्रत किए जाते हैं उसका वीडियो मैंने पहले ही बनाया है, उसके संपूर्ण भोजन तक के नियम, तो आप उसे देखिएगा। सोलह सोमवार व्रत कैसे किए जाते हैं इसका वीडियो मैं एक अलग से आपको ज़रूर से दूंगी। अब आप सभी जब भी सोमवार जाते हैं, जैसे कोई व्रत करते हैं, तो सबसे पहले पूजा की थाली ढककर आप सभी ले जाएं। सुंदर सलवार सूट साड़ी जो भी पहनते हैं, साफ सुथरे कपड़े पहन लीजिए, आसन में बैठ जाइए, पूर्वाभिमुख या उत्तराभिमुख हो जाइएगा। जो भी जो है वहाँ पर भक्त द्वारा चढ़ाई गई सामग्री है, महादेव से ग्रहण कर चुके हैं, अब उसे थोड़ा सा किनारे की ओर कर लीजिए और साफ स्वच्छ कर लीजिए। और सबसे पहले किसी भी पूजा में, जैसे मैंने संकल्प लिया, दाहिने हाथ में आप सभी को थोड़ा चावल और पुष्प लेकर आपको संकल्प बोलना चाहिए, नाम गोत्र बोलिएगा और कहिएगा कि हे महादेव, आज मैं जो भी आप नियम ले रहे हैं, जैसे सोमवार का व्रत करने जा रही हूँ, इसे परिपूर्ण करें, इतने व्रत करूँगी, या जो भी नियम है वह कहें, नहीं तो सामान्य शिव पूजा करते हैं तो संकल्प लेने की आवश्यकता नहीं है। सबसे पहले जो महादेव के शिवलिंग पर जल चढ़ाया जाता है वह साफ स्वच्छ तांबे के लोटे से अपने घर से मटके से ले जाइएगा। सबसे पहले गणेश जी महाराज के स्थान पर, फिर माता अशोक सुंदरगिरी, कार्तिकेय जी भगवान और फिर माता रानी के हस्तकमल पर समर्पित करते हुए शिवलिंग पर आप चढ़ाएं। ऐसी स्थिति या ऐसी कोई ऐसे आपसे जल्दीबाजी की स्थिति है तो नहीं कर सकते हैं, तो सामान्य जल शिवलिंग पर चढ़ाएं सबसे पहले। फिर जो है जो आप कच्चा दूध या दूध दही घी शक्कर शहद पंचामृत ले गए हैं, फिर वह चढ़ाएं, फिर जल चढ़ाएं। ठीक है, यही प्रक्रिया होती है जो है सभी शिव अभिषेक की। इसके अलावा अन्य वस्तुएं चढ़ा रहे हैं तो जल पहले चढ़ाएं, फिर वह सामग्री चढ़ाएं, फिर उसके ऊपर से अंत में साफ स्वच्छ जल जरूर महादेव को अभिषेक के तहत चढ़ाना चाहिए। यही अभिषेकम की पूर्ण विधि जानी जाती है। अब आपने जल चढ़ा दिया, तांबे का लोटा जो लेकर गए हैं उसे खाली ना लाएं, जल चढ़ाएं तो उसमें थोड़ा सा जल भरकर आप अपने साथ घर ले आएं। घर उस पर छिड़के, स्वयं के ऊपर उस जल को छिड़के थोड़ा ग्रहण भी कर सकते हैं। यह प्रसाद है और अपने आप में अद्भुत है।
आप अपनी अनामिका उंगली से त्रिपुंड बनाएं महादेव के शिवलिंग पे। चंदन आप लाल चंदन, पीला चंदन, अष्टगंध कोई सा भी ले सकते हैं। सबसे पहले उसे गणेश जी महाराज पर समर्पित करते हैं तो ठीक है, नहीं तो शिवलिंग पर त्रिपुंड बनाएं, नाग देवता पर आप लगाएं और साथ के साथ श्री गणेश जी महाराज इन सभी देवी देवताओं पर चंदन समर्पित हो सकता है तो चंदन इत्यादि आप समर्पित कर दें। जल समर्पित करने के बाद जैसे आप कोई चीज़ लगाते हैं स्वयं पर भी जो है तिलक लगाकर अपने बालों को बांध कर शिव पूजा करनी चाहिए। इसके बाद आपको जो है एक दीपक लगाना चाहिए सबसे पहले, क्योंकि दीपक हमारी पूजा पाठ का साक्षी होता है। दीपक के नीचे थोड़ा चावल का आसन देकर आप सभी को दीपक लगाना चाहिए, तभी आपके व्रत पूजा पाठ सफल माना जाता है। अब इसके बाद आपने चंदन इत्यादि लगा लिया, माता रानी को रोली इत्यादि समर्पित कर कर अक्षत समर्पित करें सभी देवी देवताओं को। निरंतर जो भी कार्य कर रहे हैं प्रभु का मन ही मन ध्यान करें, स्मरण करें और सोमवार हो या किसी भी सावन के महीने में पूजा इसी तरह से आपको करनी चाहिए। अब यज्ञोपवीत अगर संभव हो तो हर सोमवार को शिव जी पर और जो है महादेव पर समर्पित करते हैं तो कहा जाता है यह एक बहुत विशेष मनोकामना सिद्धि में सहायक होता है और जीवन में इससे सब कार्य सिद्ध हो जाते हैं। गणेश जी महाराज पर ओम पुष्पम समर्पयामि और महादेव पर ओम पुष्पम समर्पयामि इस तरह से कहते हुए पुष्प इत्यादि समर्पित करें। जो भी आपको फूल मिल जाए, आंकड़े के फूल और अन्य जो है कनेर इत्यादि के फूल, कुल मिलाकर महादेव को सफ़ेद फूल बहुत प्रिय है। आप कोई से भी फूल ले सकते हैं जो मौसम के अनुसार अनुकूल हो, उपलब्ध हो। सभी पुष्प लेकर सभी देवी देवताओं को सुंदर भाव सच्चे मन से समर्पित कीजिएगा। बहुत शुभ और श्रेष्ठ फलों की प्राप्ति में सहायक होता है। इसके साथ ही गणेश जी महाराज को दूर्वा बहुत प्रिय होती है, वह समर्पित करें। हमेशा फूल दूर्वा समर्पित करने का नियम होता है, जैसे नीचे की ओर से ऊपर की ओर बढ़ते हुए क्रम में होते हैं, उसी तरह से हमें समर्पित करने चाहिए। दूर्वा समर्पित करने से आयु में वृद्धि होती है, रोग संकट कष्ट पीड़ा से मुक्ति मिलती है। बेलपत्र जैसी अवस्था में आपको मिल जाए, परिपूर्ण अच्छी अवस्था में, मुझे छोटी छोटी सी बेलपत्र मिल पाई थी, वह मैंने समर्पित की है। तो गणेश जी महाराज पर, उसके बाद महादेव, माता रानी और सभी देवी देवताओं पर बेलपत्र भी समर्पित करें। कम ज़्यादा इच्छा शक्ति आपकी है, आप सभी समर्पित करें। सुपारी इत्यादि भी आपसे संभव हो तो समर्पित करने का प्रयत्न करें। बहुत सुंदर सच्चे भाव से प्रदोष काल में भी सावन सोमवार के व्रत की पूजा हो सकती है, जो सोलह सोमवार के होते हैं। हालांकि यह वीडियो अलग है, मैं फिर आपको दूंगी क्योंकि कई बार ये चीज़ें हो जाती हैं। गठबंधन जरूर से सावन सोमवार व्रत में हमें करना चाहिए। सौभाग्यवती महिलाओं को अच्छे जो है जो पति की लंबी आयु, हर कार्य में उन्नति के लिए, कुंवारी लड़कियों को आवश्यक रूप से मनचाहे प्रेम को प्राप्त करने के लिए यह गठबंधन आप एक बार भी कर सकते हैं सामान्य स्वरूप में, सात बार भी मौली को घुमा सकते हैं। गांठ नहीं लगाएं, अपनी स्थान पर ही थोड़ा सा दूध लगाकर या कोई जल इत्यादि लगाकर आप सभी उसे पूर्ण रूप से वहीं पर मसल देंगे तो वह गठबंधन हो जाएगा। मन ही मन प्रभु का वंदन करें। इस दिन भस्म चमड़ाना और जो अपने घर पर बनी हुई भस्म होती है शुभ मानी जाती है, बाजार से ला सकते हैं, वह भी आप समर्पित करें।
बहुत श्रेष्ठ और शुभ फलों की प्राप्ति में यह सहायक होती है। इस तरह से भस्म इत्यादि समर्पित कर कर सभी देवी देवताओं का वंदन करें। फिर जो भी व्रत कर रहे हैं उसकी कथा इत्यादि का श्रवण करें। अपनी इच्छा शक्ति सामर्थ्य अनुसार मौसमी फल जो ले गए हैं वह समर्पित करें। घर से अगर कोई वस्तु बना रहे हैं तो सही है, नहीं तो जो आपसे बन पड़े, जो है महादेव का दिया है उन्हें ही समर्पित है, आप उन्हें समर्पित कर दीजिएगा। कई बार आपके प्रश्न आते हैं, दीदी कोई भी चीज़ जैसे बेलपत्र हम शिवलिंग पर चढ़ी हुई अगर अपने ही द्वारा समर्पित की हुई घर ला रहे हैं तो कोई दोष तो नहीं है। आप सभी को बतलाते हुए चढ़ूँ महा, चलूँ कि महादेव पर जो भी चीज़ समर्पित हो गई है वह स्पर्श के द्वारा ही महादेव उसे अभिमंत्रित कर देते हैं और ग्रहण कर चुके हो देते हैं, तो उसे आप पूर्ण रूप से उसी समय उठा कर ला सकते हैं। कोई दोष कोई दिक्कत की बात नहीं है। अपनी क्षमता सामर्थ्य अनुसार मौसमी फल समर्पित करें, बाद में ब्राह्मण देवता इसे ले लेंगे तो यह एक दान के स्वरूप में भी हो जाएगा। अब अपनी इच्छा शक्ति सामर्थ्य अनुसार दक्षिणा इत्यादि समर्पित करें। यहीं पर बैठकर मंत्र जाप इत्यादि करें, आपकी शिव पूजा निश्चित रूप से सफल होगी। महादेव हैं, धन संपदा पुत्र पौत्र का वरदान देते हैं और खुशियां जीवन में भरते हैं। अंत में एक दूसरा दीपक लगाकर उससे महादेव की कोई सी भी सरल आरती या जो है शिव जी से संबंधित कोई भी मंत्र इत्यादि का जाप करें, भाग्य खुल जाएगा। इस तरह से सावन व्रत में जो भी आप व्रत करते हैं इस तरह से आप पूजा करें। इस दिन महिला पुरुषों को सुंदर भाव सच्चे मन से अपने परिवार सहित पूजा करनी चाहिए। कोई भी शिव पूजा से संबंधित प्रश्न हो तो आप कमेंट्स के द्वारा मुझे बताइएगा, सभी सवालों के जवाब आप स्वयं ही प्राप्त कर लेंगे मेरे कमेंट्स के द्वारा। साथ के साथ कपूर की आरती भी कर सकते हैं और साथ के साथ यहाँ पर आप तिल चढ़ा सकते हैं और आप अपनी इच्छा शक्ति सामर्थ्य अनुसार इत्र चढ़ा सकते हैं, 108 चावल चढ़ा सकते हैं। आपकी इच्छा है आप महादेव को क्या-क्या अपनी इच्छा शक्ति सामर्थ्य अनुसार समर्पित करना चाहे। नहीं तो सावन सोमवार हो या प्रत्येक दिन इसी तरह से आपको पूजा करनी चाहिए। अपने द्वारा हुई भूल चूक पूजा के लिए अंत में माफ़ी मांगे और अपनी मनोकामना बोले, महादेव सुनेंगे और कृपा दृष्टि परिवार में जरूर से।